नविश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मोक्स चैनल जहाँ पर मैं फ्रिया पांडे आप सभी का हादिक स्वागत करती हूं और आज हम कुछ ड्रीम्स की बारे में बात करेंगे जी हाँ हमारी पहली की कुछ वीडियोज भी हैं जिसमें हमने आपको सपनों के बारे में बताया है कि आपको कुछ-कुछ सपने आती हैं उन सपनों का क्या अर्थ होता है अपकी जीवन में और हमने आपको ये बाद भी बताई है कि सपनों का हमारे जीवन पर कुछ न कुछ प्रभाव जरूर पढ़ता है उसका कुछ न कुछ मतलब जरूर होता है वो कुछ न कुछ संकीत हमेज जरूर देता है तो आज एक बाद फिर से मैं आपको कुछ सपनों के बारे में बताऊंगी जी हाँ यदि सपने में हनुमान जी दिखते हैं तो उसका क्या असर होता है आपके जीवन पर क्या होता है इसका तारी जानकारी में आपको दूंगी कि हनुमान जी का सपना खोलेगा आपके भागे सफलता, आपके कदमों में, क्या होगा, क्या नहीं होगा, अच्छा है, बुरा है, इन सब तमाम तरह की जानकारियों को चलिए फड़ा-फड़ से बताते हैं आपको कि अगर सपने में आप हनुवान जी को देखते हैं यदि अलग-अलग तरह से हनुवान जी आपको सपने में दर्शन देते हैं, तो इसका क्या आर्थ होता है हनुवान जी अपने भक्तों की सभी मनोकामनाई शीगरी ही पूर्ण करते हैं हनुमान जी का हाथ भी सदैव अपने भक्तों के सिर पर रहता है अब आपको बताते हैं सपने में हनुमान जी का दिखना आपके लिए क्या दर्शाता है दोस्तों ऐसा माना क्या है कि अगर आपको सपने में हनुमान जी का मंदिर दिखे या फिर हनुमान जी की मूर्ती दिखाई दे तो आप ये समझ लें कि हनुमान जी की क्रिपा आप पर जल्द ही बरसने वाली है और इस सपने का अर्थ है जल्द ही आपको बड़ी सफलता मिलेगी अगर आपके कोई कानूनी मामले चल रहे हैं तो आपको उसमें सीग रही सफलता मिलने के आसार नजर आ रही है वही अगर आपको सपने में हनुमान भगवान का बाल रूप दिखाई देता है तो समझ लें आपकी तरक्की की दर्वाजे जल्द ही खुलने वाले हैं आपको अपने वर्क स्पेस या ओफिस में कोई नया पद संभालने को मिलेगा जससे आपके मान सम्मान में व्रिद्धी होगी और जल्द ही सफलता हाथ लगेगी और यदि आपको सपने में दो बंदर दिखाएं दे तो समझ लीजे कि हनुमान जी का हाथ आपके सिर्फर है उनकी क्रिपा द्रिष्टी से आपके सभी काम बनेंगे बिगडेगा कुछ नहीं और अगर आपको कभी भी सपने में हनुमान जी की रौदर रूप दिखाई दे तो समझ लीजे आपसे कोई बड़ी भूल चूख हुई है जिससे हनुमान जी आपसे गुस्ता है आपको ऐसा सपना अगर आता है तो तुरंत आपको हनुमान जी से शबा मांग लेनी चाहिए वनना कुछ भी हो सकता है वही यदि आपने सपने में पंच मुखी हनुमान जी को देखा या दिखा है तो ये बहुत शुभ माना गया है ऐसा माना जाता है कि अगर आपको पंच मुखी हनुमान जी के दर्शन होते हैं तो आपको जल्दी सफलता मिलने वाली है आपकी सारी की सारी चाय जल्दपूर्ण होने वाली है तो यह है यदि आपके सपने में बजरंग बली हनवान जी आपको दर्शन देते हैं तो उसके अच्छे और बुरे पल जो आपको मिलेंगे उसके बारे में यदि आपको हमारी दी गई इस वीडियो में छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो आप हमें लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताईएगा फिराल के लिए ताहीं फिर मिलूंगे अगली वीडियो में कुछ और नए धर्ब कर्म की बातों के साथ